शेर और बिल्ली बहुत समय पहले की बात है एक कनक नाम का बहुत बड़ा जंगल था जंगल में कई तरह के पशु पक्षी बड़े मजे से रहते थे उसी जंगल में नदी किनारे एक चिंकी नाम की बिल्ली रहती थी वह बिल्ली बड़ी ही चतुर और तेज दिमाग वाली थी उसे शिकार करने की सारी कलाएं आती थी हर कोई जानवर उससे घ्यान प्राप्त करना चाहता था जंदल के सारे जानवर उस बिल्ली को मौसी कहकर उकारते थे कुछ जानवर चिंकी बिल्ली मौसी से पढ़ने के लिए भी जाते थे एक दिन बिल्ली मौसी के पास एक शेर पाया उसने कहा नमस्ते बिल्ली मौसी मुझे भी आपसे शिक्षा चाहिए मैं आपका छात्र बनकर आपसे सब कुछ सीखना चाहता हूँ ताकि जीवन में आगे मुझे कोई दिक्कत ना हो कुछ देर सोचने के बाद बिली बोली ठीक है तुम कल से पढ़ने के लिए आ जाना अगले दिन से रोजाना शेर बिली मौसी के यहां पढ़ने के लिए आने लगा बिली ने शेर को डौड़ना जपट्टा मारना शिकार करना छलांग लगाना सब कुछ सिखाया एक महीने में शेर इतना सीख गया की बिली ने उससे कहा अब तुम मुझसे सब कुछ सीख चुके हो तुम्हें कल से सीखने के लिए आने की जरूरत नहीं है तुम मेरे द्वारा राप्त की गई शिक्षा की मदद से अपने आगे के जीवन को आसानी से जी सकते हो शेर ने पूछा आप सच कह रही है मुझे अब सब कुछ आ गया है क्या बिली ने जवाब दिया हाँ मैं जो कुछ भी जानती थी मैंने सब कुछ तुम्हें सीखा दिया है शेर ने दहारते हुए कहा चलो फिर क्यों ना आज इस विद्या को तुम पर ही आजमा कर देख लिया जाए इससे मुझे पता चल जाएगा कि मुझे कितना ग्यान मिला है दर के मारे सहमी हुई बिली मौसी ने कहा बेवकूफ मैं तुम्हारी गुरू हूँ मैंने तुम्हें शिक्षा दी है तुम इस तरह मेरे उपर प्रहार नहीं कर सकते हो शेर ने बिली की एक न सुनी और उस पर चुपट पड़ा अपनी जान बचाने के लिए तेजी से बिली दौडने लगी दौड़ते दौड़ते बिली पेड़ पर चड़ गई बिली को पेड़ पर चड़ा हुआ देखकर शेर ने कहा तुमने मुझे पेड़ पर चड़ना नहीं सिखाया तुमने मुझे पूरा ज्यान नहीं दिया पेड़ पर चड़ने के बाद राहत की सांस लेते हुए बिली ने जवाब दिया मुझे तुम पर पहले दिन से ही विश्वास नहीं था मैं जानती थी कि तुम मुझसे सीखने के लिए तो आए हो लेकिन मेरे ही जीवन के लिए आफ़त बन सकते हो यही कारण है कि मैंने तुम्हें पेड़ पर चटना नहीं सिखाया अगर मैंने तुम्हें यह ज्यान भी दिया होता तो तुम आज मुझे मार डालते गुसे में बिली कागे बोली तुम आज के बाद मेरे सामने कभी मत आना मेरी नजरों से दूर हो जाओ ऐसा शिश्य जो अपने गुरों का सम्मान नहीं कर सकता वो किसी काम का नहीं बिली मौसी की बात सुनकर शेर को भी गुसा आया लेकिन वो कुछ नहीं कर सकता था क्योंकि बिली मौसी पेड़ पर थी शेर बिली की कहानी से यह सीख मिलती है कि किसी पर भी आखे मून कर भरोसा नहीं करना चाहिए जीवन में हर किसी से सतर्क रहने पर ही आप खुद को सुरक्षित रख सकते हैं दोस्तों कहानी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब तथा लाइक करे धन्यवाद